हे तो गाईस दिस सैम एंड आज मैं आचको एक और नहीं वीडियो के साथ तो बेसिकली इस वीडियो में आपको एक बेसिक सी चीज बताने वालो एसी ओ में जो बहुती ज़्यादा इधर पर एफेक्ट करते ठीक है तो मैं इधर पर आपको एकदम क्लेरली बताने वालो इस कौन से चीज सबसे ज़्यादा एसीओ में एफेक्ट करती है जैसे आप एक कीवर्ड सर्च करते हो एसीओ ठीक है तो उससे कहोते हैं कि आपको फ्रेंट पेजस में जो है बहुत सारी पर रिजल्ट्स आ जाते ठीक है और रिजल्ट्स आने के बाद फिर इमेजस का भी चैनल को सब्सक्राइब कर दो कुकि में बहुत ही जली फ्री का ऐसीओ वेबिनार ला रहो आप सब के लिए तो इधर पर देख लो ब्लॉग स्पोट सब डोमेन है गूगल पर रैंक हो रखा है इधर पर पूरे इंप्रेशन देख सकते हो उपर रूव है आपके सामने डिक सब्सक्राइब कि एफेक्ट किस चीज़ के वैसे इसकी ना ऐसी में हो रहा है तो मैंने जब अपने वीडियो में इस वेबसाइट करें बहुत ज्यादा बात की तो इसकी रैंकिंग और भी कीवर्ट के बढ़ गी आप देख सकते हो कि और भी ज्यादा कीवर्ट के रैंक हो तो उसके हिसाब से फर्स पेज़ पे रैंक होगा सेकंड पेज़ पे रैंक होगा तो वैसे चलता है अगर जैसे मैं कोई कीवर्ट पर अभी रैंक हो रहा हुँ ठीक है इंप्रेशन सारे मेरे जैसे कि यह अगर आप रैंक करना चाते है तो मेरे बहुत सारे कीवर्ड के लिए मूवी वेबसेट रैंक होती है इतने बार दिखाया है और क्लिक थोड़े कम थे तो मैं अलग अलग लग कीवर्ड जो उनको सर्च करूंगा और सर्च करके बताऊँगा कि मेरा जो इधर पर सेकंड पेज भी रैंक हो रहा होता है हमारा वेबसाइड तो ऐसा भी होता है ठीक है और ब्लोग स्पोर्ट सब डुमेंग को मैंने रैंक किया है मुवी वेबसाइड क्लिक किया है और बहुत ही कम कॉंपेटिशन है जैसे आप देख सकते हो कि 29,000 ऐसे 30,000 ऐसा कॉंपेटिशन चलते रहता है और इतने कम कॉंपेटिशन में रैंक करना बहुत ही ज़्यादा इज़ी है तो आप लोग भी ऐसी कीवर्ट के वर काम करो इसी ब्लोग स्पोर्ट भी इधर पर रैंक हो जाता है औ आपको दिखाया थो 2nd page पर मैं कहाए ठीक है सेकंड पेज पर देख लेते कि रैंक हो रहा है तो इधर पर ये देखो मेरा website तो मैंने इदर पर सर्च किया इदर पर देख सकते हो अब लूड हुआ एंड फर्स पेज पर मेरा सेकंड पुजीशन पर आ रहा है वेबसाइट ठीक है तो इदर पर देख सकते हो पूरा उपरा और इदर पर पहले तो फर्स पेज पर आ रहा था कूकि तब CTR इसका अच्छ हो जाएगी तो एक बार चेक कर लेना एंड इसकी रैंकिंग में बढ़ जाएगी तो आप लोग खुद अपने प्रूफ के लिए भी देख सकते हो मेरी वेबसाइट को सर्च करके कीवर्स के लिए तो इदर पर देख सकते हो कैसे किवर्स में मेरे इंप्रेशन दिखा जात हो तो इथर पर आपको पता तो सीटर को पर आप काम किसे करें तो इधर पर देखो जैसे कि आपने कोई keyword यह पर target किया है ऐसे ओ टिपस ले लोगें तो इधर पर आपकी website rank होने लगे हैं सेकेंड पेज पर या फिर फिर उसकी image जो होती है वो भी rank खोने लगे रिखे या फिर उसकी जो इमेज़ होती है वो भी रैंक होने लगे कम बिखेंट आपको कम रिजल्ट्स पर काम करना ताकि जल्दी रएक और एक बार रैंक होना चाहिए ना तो आप इमेजस में चेकर हो कि इमेज में राइंक पहले हुआ है कि आल सेक्षन में वाइट है तो आप इमेजस से भी जाकर के अपने लिए CTR जनेरेट कर सकते हो अभी वह आपको कैसे करना है मैं पूरा को पूरा एक्जामपल के साथ आपको बता देड़ डाओ ठीक है तो इधर पर एक्जामपल आप देख सकते हैं पूरा जैसे कि आपका एक रैंक हो चुका है अगर आपको और में रैंक नहीं होए ठीक है अभी आपने दस दीनी हो और रैंक सिर्फ इमेजस में होगा सबसे पहले तो अन्टीन महीन ने तो लगते हैं फिर दो महीने इधर पर बार माने के लिए तो में इमेजको पर क्लिक करके मैं इधर से जाओंगा अगर आप एक एक सो सो कुछ यूनिक विजिटरस है जो इस खीवर्ड को सर्च करके इस इस इमेज़े को अपने लिए रेलिवेंट साबित कर रहे हैं तो अधर बढ़ेगा तो गूगल को ऐसा लगा कि यह इस कीवर्ड के लिए सबसे बेस्ट जो आर्टिकल है तो इसको मैं रैंक करता हूं कुई ना ओल पर भी तो थोड़ा वाथ उदर पर भी इसका पूजिशन जो है वह ठीक हो जाता ठीक है तो इसे पूरा देख सकते हूं मेरी पूजिशन भी ऐसी ठीक हो यह पहले मैंने इमेजेस से इसको रैंकिंग बढ़ाया था मेरे पास इदर बहुत सारे फोन पड़े हुए को कि मैं बहुत जाता अर्णिंग करता हूं तो मैं एक्स्रा फोन देखे रख देता हूं इसी काम के लिए मैं खुछ सेल्फ सीटियार का जो इदर पर काम होता हूं करता हूं मैं कुछ 25-30 फूल से काम कर लेता हूं ठीक है अपने दोस्तों से भी ऐसी क्लिक करवा देता हूं कीवर्ड सर्च कर गड़ी है आपको क्या करना अगर आपका इद आटिकल को पढ़ रहे हैं तो गुगल को जब ऐसा लगेगा तो आपकी आटिकल ज्यादा अच्छी रैंक होने लगेगी कुई गुगल को लगेगा की जादर एंड रीडर्स के लिए ज्यादा इंपोर्टन रहेगा और अच्छा रहेगा तो वैसे करके रैंकिंग बढ़त गुगल पर वाटिकलर रैंक होगी तो जाद क्लिक ने आएंगे लेकिन आप अगर लिखते हो इदर पर हाव टुगेट एटसेस अप्रूवें 24 तो यह वाला जो टाइटल है ना यह क्लिकबल लग रहे है अट्रैक्ट कर रहा है लोगो ठीक है तो लोग ज्यादा क्लिक करे करेंगे तो जादा CTR जनेरेट होगा तो इधर पर जादा अच्छी रैंकिंग मिलेगी जादा ट्राफिक मिलेगा तो आपको CTR को पर काम करना है सेल्फ CTR आप खुद से क्रेट कर सकतो यह ट्रिक एक बहुत एची ट्रिक है किसी भी यूटूबर ने आपको बता ही नहीं म इतना ज्यादा हाड नहीं है आपको इमेज की ऑप्तिमाइशन यह सब अच्छे सा करना है इमेज को ऑप्तिमाइज करो अच्छे से रैंक करो इमेज के ठिक हैं इमेज को अगर एक बार रैंक कर दिया तो उधर से क्लिक करके आज़ा वर्च ठिक है तो CTR अच्छा झाल झाल